नमस्कार बिहार तक में आपका स्वागत है और मैं हूँ सुजीत अभी हाल ही में यानि कि दस जन्वरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया गया 14-etically सितंबर को हिंदी दीवस बनाया जाता है और 10 जन्वरी को बिश्व हिंदी दीवस अब ये दो हिंदी दीवस क्यों मनाया जाते हैं इसके वारे में हम जाना-जानकारी ले रहे हैं. हमारे साथ है विरेंदर कुमार यादो जी जो हिंदी सलाकार समिती भारत सरकार के सदस्ए हैं विरंदर जी बताई ठीडीघ्य इवसुं बनाया जाता रहा है तो फरें विश्व हिन्दी इवस क्यों बनाया मिश्य पहले तुम्हेट भता दूब कि हिन्दी दिवस के हमारा संब्थान पहलू था जब संब्धान सवह ने 14 19 सितंबर 1949 को हिंदी को राजभासा घोसित किया तो यह प्रारूपन था कि भारस सरकार की जितनी काजयले हैं वो हिंदी राजभासा में काम करें लेकिन जब हमने संविधान को लगाया 26 जनवरी 1950 को हमने 15 परस की छूट दे डाले और 15 परस की छूट इसलिए संविधान निर्मातों ने दिया होगा कि 15 साल में हिंदी समरिद्ध हो जाएगी और अंग्रेजी को अस्थान नित्रित कर देगी उसके पहले हमने 1963 में ही एक संसदिय संकल्प लाया जिसे ततकालीन ग्री मेंत्री लाल भादूर शास्त्री जी से पारित करवाये गया वो अध्यादेश बना और धारा तीन-तीन का निर्बान हुआ तो धारा तीन-तीन से हुआ कि हर काम को दोहासिय करने हैं तो दोहासिय करने की परिपाटी जब चली और आज तक चली आ रही है तो हम लोग सरकार से भी मांग करते हैं कि जो भासा के द्रिश्टी कौन से हमारे देश को राज्यवार तीन भागों में बाटा गया है कोच्षेत्र में और गौच्षेत्र में तो कोच्षेत्र में हिंदी भासी राज्यों को रखा गया है तो हम लोग मांग करते हैं कि वहां दोहासिय की क्या जरूत है वहां धार हिंदी प्रदेश में बिहार है उत्र प्रदेश है उत्राखंड है जारखंड है राजस्थान है डिल्ली है और अंडमानी कोबार है यह सब कोच्छेत्र में आते हैं और कोच्छेत्र में जैसे गुजरात है गोआ है महरास्थ है यह सब कोच्छेत्र में आते हैं और गोच्छ तो इस तरह से भासावार छेत्र का निर्मान किया गया है तो हो सकता है कि तक्निकी गलतियां उससे में हो गई अगर भासावार समय संभीधान निर्माताओं ने यह सोचा कि 15 साल में सारे देश में हिंदी फाइल जाएगी तो दुश्क्राइब यह था लेकिन हम लोगों ने उसको नियम अधिनियम जब त्रेसित में बना दिया तो उसके एक एक पहलू कि अगर मैं बात करूं तो मोटा मोटी में यह तैह हुआ कि अगर भारत के कोई भी राज जब तक अपने विधान सबासे हिंदी को राजभाशा खोशित करके केंद्र सरकार को न भेजेगा तब कर दोर्क हिं डॉकल अरुकर हम बात करें इ Dieses श्चीय को अगया था तो उनकी तिति भी वयमको दिख्याद सफिक कि अग्यात कर दोदी कि उसकी कि आधा जसे के हैं उसकी अभी तिफी इनल्ट कना जiar कं जीनुकर मैं अग्धे पृति स्ट्पों। आ राजभासा कब बन जाएगी और राजभासा तो हई ना दर्जाद तो मिला हुआ है मैंने का सचमुच में और सचमुच में राजभासा बनी तो क्या भारत सरकार के कार्याले हिंदी में काम कर रहे हैं तो हम चुकी कई मंतराले से में जुड़ा रहा हूं और विदेश मंतराले के जो विश्व हिंदी समयलन समनवे समीती है उसका विश्विक पैमाने पर विश्व पैटल में भी हिंदी का प्रचार प्रशार हो उसके लिए विश्व हिंदी दिवस भी मनाय जाना चाहिए तो हम लोग थे उसका समीती में तो 8 जून 2005 को विदेश मंतराले की जो अनुवर्ती कारवाई होती है उसमें बैठक में हुआ तो उसमें हमने प्रस्ताव दिया कि 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाय जाना चाहिए और क्यों मनाय जाना चाहिए कि चुकि दिर कालिन प्रवाशी गांधी जो दक्षिन अप्रिका में रहने के बाद 9 जनवरी की रात्री को 1915 में जब भारत वाए तो अजादी से पहले वो भासा की लड़ाई में लड़ गये और उन्हें बहुत सारे चीज़ें की औ और दस जनवरी को जो विश्व हिंदी सम्मेलन हुआ था 1975 में पहला विश्व हिंदी सम्मेलन 1975 में हुआ तो एक संदर्वी था और कुछ लोगों का मानना है या कि जनती है कहा जाता है कि जब गिरिमीटिया मजदूर बना करके ले जाए गए तो वह दिन भी दस जनवरी का था तो यह प्रस्तावम ने दिया और यह सर्व सम्मति से आठ जून 2005 को लागू हुआ मने सुखिर्थ हुआ और 2006 से भारत सरकार ने मनाना शुरू किया और विश्व हिंदी सम्मेलन सम्मेश समीति के सदस के नाति देशी ने विदेशों में परचार परशार करने जाना तो मुझे कभी कभी लगता है कि विश्व हिंदी सम्मेलन से कोट के हम से पूछ बैठे कि आप तो विदेशों में हिंदी का परचार परशार करने चलिया है देश में इसकी गती इतनी सिथिल क्यों है तो हम क्या जबाब देंगे अगर भारत में हिंदी नहीं होगी मेरा परके नहीं मिल पाया कि मैं इसको एक पूरा कर लेता हूं फिर इस दूसरे संदर्वित सवाल का जवाब देता हूं कि पहले तो मैं यह बताना चाहना रहा था कि विश्वधी सम्मेलन हमसे पूछे तो बहुत में हिंडी नहीं होगी तो भिसम हिंदी हो सकती है इसलिए हम लोग मांग करते रहते हैं के विद्वानों से भी साहितकारों से भी कि आज हिंदी को सिर्फ साहित ही की भासा बनाने क्या हो सकता नहीं है साहित से आगे हिंदी को ग्यान की भाषा विज्ञान की भाषा सासन की भाषा प्रशासन की अगर बनाने के आव सकता है तभी हम भारत के आंगन मिहनवान का उत्सप देखेंगे और हिंदी का तुलिशी प्रलवित होते हुए देखेंगे तो अब दूसरा सवाल आपकर है कि क्यों नहीं होता है यह मैं अपनी सरकार या कोई भी सरकार भारत सरकार को द्रिश्टिकत दो हिंद्रित है तो जब तक कोई सामजस्य निती नहीं बने कि हम हिंदी और भारतिय भासाओं में पढ़कर के अच्छे भारतिय प्रशासनिक प्रदादिकारी बन सकेंगे डॉक्टर बन सकेंगे अभियंता बन सकेंगे तो यह अगर बिकल्प देदे सरकार उच्छे सिक्षा हां में हिंदी और भारतिय बासाओं का बिकल्प हो जाएगा मुझे नहीं लगता है कि भारत में मुझे फिर कोई हंदी सलाकार समीति बनाने की जरुत होगी यह हंदी की प्रचार प्रशार करनी किया हो सकता हो करेंगी दोदो हिंदी दिवस पनाने की जोगत है हुँ रहत कई भासाओं का देश तो उसमें हिंदी को आप कैसे किसी दूसरे पर थोपना होता है दक्षिन भारत में दक्षिन भारत जाने से पहले मैं उत्तर भारत की बात करना चाहता हूं कि पटना हिंदी भासी छेत्र है तो मैं बैंक से कई सालों से आकड़ा मंगाता हूं कि हिंदी भासी के छेत्र के लोग बैंक में जो अधिकृत हस्ताक्षर है वो किस भासा में करते ह तो मुझे जो आकड़ा दिया जाता है 98.4 परतिसत लोग जो है अंग्रेजी में अस्ताक्षर करते हैं और जब हिंदी भासी अंग्रेजी में दसकत करते हैं एक दसकत हम जब अपनी भासा में नहीं कर सकते हैं तो इसका मांग कोन करेगा यह तो बहाना हुआ कि दक्षिन भार करती अगर अंग्रेजी में नहीं करते हैं तो तमिल में करते हैं तेलगु में करते हैं मराठी में करते हैं कंडर में करते हैं तो चुकि होता क्या है कि जो अभी कंडर करनाटक के मुख्यमंत्री हुआ करते दिभी रपा मोईली तुए कंडर लगाने का उन्होंने यह कि लगाना है राज्य में तो कैसे लगे की तो उसमें तीन आयोग बनाया वह सलाकार समीति कुछ निए बनाया तो करनर इसलिए मुल्व होते क्या कि उन्होंने तीन सदसी आयोग बनाया और तीन सदसी आयोग को क्यां सकती साली कर ले कि Usually क्यों कि उन्हों वहिंद्य स्मीति प्रकार माने या नमाने सला कर देता हूं ले पूर्च की उन्हों नियम प्रूhot कोई पाया जाता है तो आप उसे निश्कासेति आहीं वरखास तो परदिकार कैंज आयों का और यह और एक साल बिरंद यादो जी से अंबात कर रहे थे और काफी कुछ जानकारी उन्होंने दी लेकिन जो चीजे बताई हिंदी को लेके जब तक सम्मिधान में मुझे लगता है कि संसोधन नहीं होगा तब तक राश्ट भासा बनना या राज भासा बनना कठी नहीं है आज के लिए अतना नहीं तब तक पे दवस्कार